थैलेसीमिया रोग, इसके बारे में जागरूकता बढ़ाने एवं इसके संचरण से बचाव के लिए विश्व थैलेसीमिया दिवस प्रत्येक वर्ष 8 मई को मनाया जाता है। तो दोस्तों 8 मई को हर साल विश्व थैलेसीमिया दिवस मनाया जाता है और इसमें थैलेसीमिया रोग के बारे में जागरूकता बढ़ाने के उद्देश्य से और साथ ही साथ इसका जो संचरण होता है उस संचरण से कैसे बचा जा सकता है, इस चीज़ को लेकर के ही 8 मई को विश्व थैलेसीमिया दिवस मनाया जाता है, जिसको हम लोग वर्ल्ड थैलेसीमिया डे भी कहते हैं या तो फिर इंटरनेशनल थैलेसीमिया डे भी कहा जाता है। तो इसके बारे में हम लोग पूरी जानकारी को देखते हैं कि थैलेसीमिया रोग क्या है, इसको कब से मनाया जाता है और इसके थीम क्या है और साथ ही साथ संस्थापक कौन है, उसको भी हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं थैलेसीमिया रोग के बारे में। तो क्या है यह? यह एक गंभीर आनुवंशिक रक्त विकार रोग है जो माता-पिता से बच्चों में जाता है। इस रोग में शरीर की हीमोग्लोबिन और आरबीसी का उत्पादन करने की क्षमता प्रभावित होती है। आरबीसी और हीमोग्लोबिन बहुत कम मात्रा में शरीर में रहती है, जिससे यह और गंभीर जानलेवा हो जाता है। तो दोस्तों यह जो रोग है यह एक आनुवंशिक रक्त विकार रोग है, यानी कि यह जेनेटिक्स ब्लड से रिलेटेड एक रोग है जो कि बच्चों में उसके माता-पिता से ही ट्रांसफ़र होता है, बच्चों में माता-पिता से ही आता है या उसी से मिलता है। तो यह एक अनुवांशिक जेनेटिक्स रोग है, तो आप लोगों को ये ध्यान रखना है। साथ ही साथ इस रोग में होता क्या है, तो इस रोग में हीमोग्लोबिन की मात्रा जो होती है या तो फिर हीमोग्लोबिन और साथ साथ में रेड ब्लड सेल्स जो होते हैं उसका उत्पादन कम होता है। शरीर हीमोग्लोबिन और आरबीसी का उत्पादन करने की क्षमता को खो देता है, मतलब उत्पादन नहीं कर पाता है। आरबीसी और हीमोग्लोबिन बहुत ही कम मात्रा में शरीर में रहती है। जब उत्पादन ही नहीं होगा तो फिर यह शरीर में बहुत कम मात्रा में रहेगा और फिर जैसे यह कम मात्रा में रहेगा तो यह जानलेवा हो जाता है। और हमें मालूम भी है कि आरबीसी और हीमोग्लोबिन शरीर के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं और इसका जो है प्रभावित होने से, यानी कि ये जो दोनों चीज़ें हैं ये प्रभावित होती है तो विभिन्न प्रकार की परेशानियां और तकलीफें मनुष्य को या फिर जो भी रोगी होती है उसको होने लगती है। तो यहाँ पे परेशानी और तकलीफ बढ़ने लगती है जब आरबीसी और हीमोग्लोबिन शरीर में प्रभावित होती है तब। इस बीमारी से खून की कमी, खून की अल्प मात्रा से अंततः रोगी एनीमिया का शिकार हो जाता है। तो दोस्तों इस रोग से खून की कमी तो होती ही है, साथ ही साथ शरीर में बहुत ही कम मात्रा में खून होता है, तो खून की कमी से एनीमिया रोग हो जाता है और एनीमिया होने के बाद में कुछ दिनों के बाद रोगी रोग का शिकार हो जाता है और वह मृत्यु को प्राप्त हो जाता है। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना कि थैलेसीमिया जो रोग है इससे खून की कमी होती है, शरीर में हीमोग्लोबिन और आरबीसी का उत्पादन हो ही नहीं पाता है। तो ये एक गंभीर अनुवांशिक रोग है।
इस रोग से पीड़ित रोगी को खून के लिए बार बार ब्लड बैंक जाना पड़ता है और खून चढ़ाना पड़ता है। तो दोस्तों ये जो बीमारी हो जाता है, जिस रोगी को यह हो जाता है तो उसको बार बार खून चढ़ाना पड़ता है और उसके लिए ब्लड बैंक जाना पड़ता है ताकि खून इसको चढ़ाया जा सके। तो ये एक गंभीर रक्त विकार रोग है। दोस्तों इसका उद्देश्य के बारे में बात कर लेते हैं। ये जो विश्व थैलेसीमिया दिवस है तो इसको मनाने का उद्देश्य क्या है? तो लोगों में बीमारी, लक्षण और बचाव के बारे में जागरूक करना। तो जितने भी लोग हैं विश्व के लोगों में इस रोग के बारे में जानकारी देना, इसका लक्षण क्या है इसके बारे में बताना और साथ ही साथ इससे हम लोग किस प्रकार से बच सकते हैं, इसका बचाव जो है उसके बारे में लोगों को जागरूक करना है इस विश्व थैलेसीमिया दिवस का उद्देश्य। तो ये आप लोगों को भी ध्यान रखना है। दोस्तों अब बात करते हैं कि इसके पीछे का जो थोड़ा कहानी है उसको। तो उन्नीस सौ चौरानबे में थैलेसीमिया इंटरनेशनल फेडरेशन के अध्यक्ष जॉर्ज एंगलजोस के द्वारा इसे मनाने के बारे में सोचा गया। तो 1994 में थैलेसीमिया इंटरनेशनल फेडरेशन जो है एक संस्था है, तो उसके अध्यक्ष जिनके नाम है जॉर्ज एंगलजोस, तो इन्होंने ही सबसे पहले थैलेसीमिया दिवस मनाने के बारे में सोचा। तो हम लोग कह सकते हैं कि इसका जो शुरुआत हुआ है वह 1994 में हुआ है और जॉर्ज एंगलजोस जो है वही इसके संस्थापक हैं। तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है, जॉर्ज एंगलजोस जो है वो संस्थापक हैं, इंटरनेशनल फेडरेशन के अध्यक्ष भी हैं और इसको 1994 से पहली बार मनाने के बारे में सोचा गया और उसी समय से यह मनाया जाने लगा। दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं विश्व थैलेसीमिया दिवस या तो फिर इंटरनेशनल थैलेसीमिया डे क्या थीम के बारे में। तो थीम क्या है, क्योंकि ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो 2022 यानी कि 2022 का जो थीम है वह है be aware, share, care, working with the global community as on to improve thalassemia knowledge. तो ये इस वर्ष का थीम है, be aware, share, care, working with the global community as on to improve thalassemia knowledge. तो ये इंग्लिश में है, इसी को अगर हम लोग हिंदी में कहेंगे तो है जागरूक रहें, साझा करें, बचाओ, थैलेसीमिया ज्ञान में सुधार के लिए वैश्विक समुदाय के साथ काम करना। तो ये हिंदी में है, जागरूक रहें, साझा करें, बचाओ, थैलेसीमिया ज्ञान में सुधार के लिए वैश्विक समुदाय के साथ काम करना। तो ये है आप लोगों का इस वर्ष का थीम। अगर हम लोग बात करें पिछले वर्ष का थीम का यानी कि 2021 का, तो वह था वैश्विक थैलेसीमिया समुदाय में स्वास्थ्य असमानताओं को संबोधित करना। तो ये पिछले वर्ष का थीम था, वैश्विक थैलेसीमिया समुदाय में स्वास्थ्य असमानताओं को संबोधित करना।
दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं कि इस रोग से किस प्रकार बचा जा सकता है या तो फिर हम लोग बचाव के लिए क्या चीज़ें कर सकते हैं। तो पहला है गर्भावस्था के समय जांच कराना, हीमोग्लोबिन का लेवल स्तर को नियंत्रित रखना, ज़रूरत पड़ने पर पति पत्नी को खून की जांच कराना। तो ये जो चीज़ें हैं उससे हम लोग इस चीज़ से बचाव कर सकते हैं कि गर्भावस्था के समय में हम लोग जांच करा सकते हैं, हीमोग्लोबिन का जो है लेवल माता पिता में उसको भी हम लोग नियंत्रित रख सकते हैं, नियंत्रित करा के हम लोग इस रोग से बचा सकते हैं, बच सकते हैं। साथ ही साथ ज़रूरत पड़ेगा तो फिर पति पत्नी दोनों को ही खून की जांच कराना चाहिए ताकि इस रोग से बचने का कुछ न कुछ उपाय और कंट्रोल किया जा सके। तो दोस्तों ये था थैलेसीमिया रोग के बारे में जानकारी और विश्व थैलेसीमिया दिवस के बारे में, जो कि हर साल 8 मई को मनाया जाता है। तो यहाँ पे जितनी चीज़ें हैं वो मैंने आप लोगों को बता दिया। तो इंटरनेशनल थैलेसीमिया डे जो है वह हर साल 8 मई को मनाया जाता है। तो आप लोगों को इतनी सारी जानकारी को ध्यान रखना है।